Welcome students. Today revision के हेडिंग में हम पुराने जो आप पढ़ चुके हैं पूर्व में उन टॉपिक्स को स्टार्ट कर रहे हैं। Mendel's life and work for BSc part one. Mendel का जन्म एक माली के घर में 22 जुलाई 1822 को हुआ था। ये अपने पिताजी के फार्म पर बड़े हुए थे। ये गरीब परिवार से थे, अतः इनको अध्ययन हेतु गिरजाघर के मठ में भेजा गया था। फिर ये एक धार्मिक मठ के पादरी का पद ग्रहण करके और ब्रून शहर में, जो चेकोस्लोवेकिया में है, वहाँ रहने लगे। वहाँ इन्हें ग्रेगरी की उपाधि मिली थी। ये अपने पिताजी के फार्म पर रहने के दौरान इन्होंने पादपों और प्राणियों में विशेष रुचि हो गई थी इन्हें। <clears throat> तथा मेंडल जो है ये चर्च के उद्यान में मटर के पौधे उगाए इन्होंने और इन पौधों पर अपना प्रयोग किया। मेंडल ने अपने प्रयोग तथा इनसे प्राप्त जो रिजल्ट्स थे 1866 में the annual proceedings of the natural history society of Bruns नामक पत्रिका में एक्सपेरिमेंट्स ऑफ प्लांट हाइब्रिड्स नामक शीर्षक में प्रकाशित किया। लेकिन मेंडल के समकक्षों को इनका कोई महत्व इनको दिया ही नहीं, और क्योंकि इनके अनुसार प्रायोगिक आंकड़ों को गणितीय रूप में पेश किया गया था। मेंडल की मृत्यु 1884 में हो गई थी। फिर सन 1900 में जर्मनी के कार्ल कोरेंस, नीदरलैंड के ह्यूगो डी व्रीज और ऑस्ट्रिया के एरिक वॉन शेरमेक ने स्वतंत्र रूप से मेंडल के नियमों की पुनः खोज करी। इस समय से मॉडर्न जेनेटिक्स स्टार्ट हो गया था और इसके बाद मेंडल की खोजों को प्राथमिकता दी गई। मेंडल ने सावधानी पूर्वक परीक्षण पद्धतियां खोजी थी मटर के भिन्न भिन्न स्ट्रेन्स में और वंशागति के आधारभूत सिद्धांत खोजे। इसलिए इन्हें आनुवांशिकी का जनक, फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा जाता है और आनुवांशिकी के क्षेत्र में इनके योगदान को मेंडलिज्म कहा गया है। मेंडल ने किस पर काम किया था, आगे हम थोड़ा सा देखते हैं। मेंडल ने मेंडल के परीक्षण और सफलता किस कारण से हुई थी कि इसने मटर के भिन्न भिन्न पौधों पर काम किया था, जो निम्न प्रकार से हैं। जैसे मेंडल ने एक समय में केवल एक ही लक्षण की वंशागति का अध्ययन किया, जबकि इसके पहले वैज्ञानिक पूरे जीन को एक लक्षण मानते थे। दूसरा, उसने अपने प्रयोगों में F2 और F3 पीढ़ियों तक का अध्ययन किया। तीसरा, मेंडल द्वारा जो सिलेक्टेड पौधे थे आनुवांशिक रूप से शुद्ध और उसमें संकरण के लिए स्वस्थ पौधों को ही चुना था, हेल्दी। चौथा पॉइंट कि जो स्पष्ट दिखाई देने वाले कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर कैरेक्टर्स जो होते हैं, विपर्यासी लक्षणों से युक्त शुद्ध पौधों का संकरण और शुद्ध लक्षण वाले पौधों को अलग-अलग क्यारियों में बोया था इसने। पांचवा पॉइंट है कि प्रयोग का समुचित स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड, सांख्यिकीय रिकॉर्ड रखा था इसने। सिक्स्थ पॉइंट है, मेंडल ने अपने परीक्षण मटर के पौधों के साथ किए क्योंकि इनकी खेती आसान है, इनका वृद्धि काल और जीवन काल छोटा होता है। उसने परीक्षणीय योग्य पौधों के चुनाव के लिए दो कंडीशंस रखी। एक कि परीक्षण योग्य पौधों में सदैव डिफरेंशिएटिंग या कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स होने चाहिए, प्रतिवर्ती लक्षण। दूसरा, पौधों के वर्ण संकर हाइब्रिड्स प्रजनन काल में समस्त बाह्य परागण के प्रभाव यानी क्रॉस फर्टिलाइजेशन पर निषेचन से सुरक्षित रहना चाहिए। फिर सेवेंथ पॉइंट है कि मटर में क्रॉस पॉलिनेशन आसानी से हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है कि आर्टिफिशियल फर्टिलाइजेशन मटर में लगभग निश्चित होता है। नाइन्थ पॉइंट है कि सेवन कैरेक्टर्स जीन पृथक पृथक समजात गुणसूत्रों पर स्थित होते हैं जो इसने लिए थे। और लास्ट है कि इसने स्वनिषेचित पौधे जिसमें डिफरेंशिएटिंग कैरेक्टर्स हमेशा रहते हैं उन्हीं को चुना। तो मेंडल के द्वारा जो चुने गए मटर के सात लक्षण, मटर के पौधे के सात लक्षण वो आ, आपको दिखाई दे रहे हैं। जैसे बीज की आकृति डोमिनेंट में गोल और रिसेसिव टाइप में डोमिनेंट और रिसेसिव यानी प्रबल और सुप्त। बीज की आकृति गोल और झुर्रीदार, बीज का वर्ण पीला हरा, बीज कोश का रंग भूरा और श्वेत। ठीक है, देखो seed colour yellow and green, seed shape round and wrinkled, flower purple white, pod colour green and yellow, pod shape inflated and constricted. और फ्लावर की जो पोजीशन है एक्सियल और टर्मिनल, अक्ष में और सिरे में।
और लास्ट है पौधे की ऊंचाई, लंबा या बौना, टॉल और ड्वार्फ। तो ये जो कैरेक्टर्स हैं, एक प्रबल डोमिनेंट कैरेक्टर है और स्वयं को प्रदर्शित करने योग्य होता है। यदि एक लंबे मटर के पौधे और एक बौने मटर के संकरण कराया जाए तो उत्पन्न हुआ जो हाइब्रिड है वो पेरेंट्स में से किसी एक के समान कद का होगा, क्योंकि लंबा पौधा डोमिनेंट होता है, प्रबल होता है, तो इसको हम डोमिनेंट टेंडेंसी का और बौने को रिसेसिव टेंडेंसी का कहा जाता है। यहाँ पर जो ड्वार्फ टेंडेंसी एक प्रबल टेंडेंसी के उपस्थिति में प्रदर्शन के अयोग्य होती है। जो डोमिनेंट वाला होता है वो ही ज़्यादा नेक्स्ट जनरेशन में दिखाई देता है। ठीक है, इस प्रकार ये समाप्त होता है। थैंक्स.